Hello Friends, Assalamualaikum आज हम आप लोगों को गले में जिप लगाना बताएंगे कि किस तरह से गले में जिप लगाया जाता है और पाइपिन की हल्प से गला बनाया जाता है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं तो फ्रेंड से देखिए हमने जिप लगाने के लिए एक जिप ले लिया है और अपने गले की कटिंग के हिसाब से हमने ये पट्टी ले लिये उसी की साइज से हमें पट्टी भी लेना है और इस पट्टी को हम तीन साइट से फोल्ड कर देंगे इस तरह से हम सिलाई लगा कि तीन साइट से इसको पोल्ड कर देंगे तो हमने तीन साइट से इस पति पे सिलाई लगा लिए अब हम अपने गले को इस तरह से रखते को आपनी पति को देख लेंगे कि उसके साइज की है या नहीं तो हम अपने गले को उल्टी साइड पलेट देंगे और पट्टी को नीचे रखेंगे और उपर अपने गले को रखते विए बिल्कुल सेंटर में इस तरह से रखेंगे और यहां से हम इसकी आउट लाइन सिलाई लगा लेंगे तो हमने यह एक सिलाई लगा लिये अब हम इसे बीच से कट करेंगे इसे कट लगाने में हम यह दोनों कोनों पर थोड़ा-thोड़ा हम कट लगाएंगे और बहुत साओधानी से ताकि हमारी सिलाई ना कटे अब इसे सीधी साइड इस तरह से पलट देंगे और अपने zip को हम देख लेंगे कि हमारा zip सही है या नहीं अब इसे बंद करेंगे और यहां से हम सिलाई लगाना स्टार्ट करेंगे सुलु में सिलाई लगाने के लिए हमें zip को थोड़ा सा कोलना होगा और जो हमारे ये इस्टिल के पिन लगी होती है उसके थोड़ा सा उपर से हम सिलाई लगाएंगे क्योंकि हमारा जिप थोड़ा छोटा है इसलिए तो इस तरह से हम थोड़ी से सिलाई लगाएंगे और फिर हम जिप को बंद कर देंगे अब हम पुरे गले में सिलाई लगा लेंगे, पुरे जिप की आउट लाइन सिलाई लगा लेंगे, बिल्कुर किनारे हम सिलाई लगाएंगे और बहुत ही फनीशिंग के साथ हम सिलाई लगाएंगे, हमें तीनों तरफ से इसी तरह से सिलाई लगा लेना है, यहां हम थोड़ा जिप को खोल देंगे, और इस तरह से यहां बहुत ही साथानी से सिलाई लगाएंगे, नहीं तो इस तील के हमारी सुई भी तूट सकती है, तो देखिए हमारा जिप लगके कंप्लेट हो चुका है, अब हम इस लोए की पीन को निकाल देंगे, क्योंकि हमारा चैन थोड़ा छोटा है, तो देखिए हमने दोनों इस तिल को निकाल दिया है, अब यहां जो एक्स्ट्रा कपड़ा है, इसे हम कट कर देंगे, अब हम गले को देख लेंगे, हमारी साथ थोड़ा छोटी बड़ी इस टोर पे आप ले सकती हैं इस तरह से हम पाइप इन को लगाते हुए दोनों तरफ फोल्ड करते हुए इस पर हम एक सिलाई लगा लेंगे इस तरह से गला बनाना बहुत ही आसान है हम सिलाई इस तरह से लगाएंगे कि पाइपिन के नीचे साइड और उपर साइड दोनों तरफ हमारी सिलाई होनी चाहिए और यहां हम पैपिन को cut कर देंगे और इस तरह से fold करतेंगे हम गले को इस तरह से सिलाई लगाते हुए हम यहां थोड़ा सिलाई को मजबूत कर देंगे ताके हमारी पैपिन को लेना तो देखिए हमारे एक side का गला ready हो चुका है ठीक उसी तरह हम दूसरे साइड का भी गला बनाएंगे तो उसी तरह से हम पाइपिन को दूसरे साइड भी फोल्ड करते विए इस तरह से हम लगाएंगे और यहां सिलाई को थोड़ा मजबूत करेंगे और पूरे गले में इस तरह से पाइपिन को लगाते हुए हम इस गले को तयार कर लेंगे तो फ्रेंड्स देखी हमारा गला बिल्कुल कंप्लेट हो चुका है हमने जिप भी लगा लिया और गले में पाइपिन भी लगा लिया यह हमारे अबाया का गला है इसलिए यह ब्लैक कलर में है तो इस तरह से गले में जिप लगाना और पाइपिन लगा के गला तयार करना बहुत ही इजी है तो अगर यह वीडियो पसंद आये तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्क